आज दुनिया में कई ऐसे पसू और पक्षी है जिन की पढ़ जाती विलुप्त हो चुकी है और कुछ जानवरों की पढ़ जाती विलुप्त होने की कगार पर है जिन में से एक है तैंदुआ जो बिल्ली की पढ़ जाती का ही एक जानवर है यह अपनी तेज रफतार और शरी जातर आराम की जिन्दगी जीता है और रात के समय में शिकार करता है तैंदवे हमेशा ताजा मास खाते हैं और इसी लिए ये खरगोश लोमडी आदी का शिकार करते हैं लेकिन कभी कभी ये मगरमच जैसे बड़े जानवर को भी अपना शिकार बना लेते हैं वैसे तो के अंदर ही क्यों ना हो और वहीं दूसरी तरफ शेर और टाइगर जैसे बड़े शिकारी तैंदवे को अपना शिकार बना लेते हैं इनकी एक दिल्चस्प बात ये भी है तैंदवे दहड नहीं सकते ये केवल गुर राते हैं और तरहे तरहे की आवाजे निकालते हैं तै कार में शेर और टाइगर से छोटा होता है तैंदवा कई बार भूका होने पर शिकार की तलाश में इंसानों की बस्ती में भी घुस जाता है और पालतु जानवर को मार कर खा जाता है सिर्फ इतना ही नहीं ये अपने शिकार को मारने के बाद पेड़ पर ले जाकर छिपा देता है ताकि वे अपने शिकार को अन्य जानवरों से बचा सके और कई बार तो यह इंसानों के बीच सडकों पर भी घुमते हुए नजर आते हैं मानों ये जंगली जानवर नहीं बलकी कोई पालतू जानवर हो और इन्होंने इंसानों को कोई नुकसान भी नहीं पहुंचा आखिरी है कैसे संभव हो सकता है आपका इसके बारे में क्या ख्याल है हमें कमेंट में बताए और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना आपका एक लाइक हमारे लिए मोटिवेशन है तो दोस्तों मिलते हैं अपनी नेक्स्ट व बाइ